हाय एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का फिर से एक नई वीडियो के साथ स्वागत है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप लोगों को बता दूं कि Malaysia का जो वीज़ा के लिए बहुत ही भाई लोग कमेंट करते हैं, बहुत ज़्यादा जो है वीज़ा के बारे में कमेंट करते हैं। आप लोगों को बता दूं कि अभी वीज़ा के बारे में कुछ भी अभी न्यूज़ नहीं निकल के आ रहे हैं दोस्तों। कुछ दिन पहले आए थे, ठीक है, लेकिन वो फिर जो है डिवाइड कर दिए थे विदेशी जो फॉरेन कंट्रीज़ के वर्करों के लिए बोले गए थे, और उसके बाद जो है फिर बांग्लादेशी वर्करों के ऊपर जो है ज़्यादा ये कर दिए हैं और बांग्लादेशी वर्कर जो है अभी आ रहे हैं। तो मैं आप लोगों को क्लियर बता दूं कि यहाँ पर जो है अभी ना ही कोई इंडियन वर्कर आ रहे हैं, ना ही कोई ऐसा न्यूज़ निकल के आ रहे हैं जो इंडियन वर्करों का जो है वीज़ा फुल्ली ओपन हो चुके हैं। लेकिन ऐसा कुछ न्यूज़ आए थे दोस्तों, मैं न्यूज़ के आधारित ही कुछ भी आप लोगों के पास अगर बात बोलने का कोशिश करता हूँ या कोई भी बात रखता हूँ तो आप लोगों को मैं सही और जो है सटीक जानकारी देने का कोशिश करता हूँ। आप लोग प्लीज़ किसी के बहकावे में ना आए और ना ही मेरा अगर कोई भी अगर बात आप लोगों को बुरी लगती है तो बहुत सारे भाई लोग जो है कमेंट भी करते हैं। देखिए, मैं कमेंट रिप्लाई करने का मेरा मूड उतना अच्छा नहीं रहते हैं क्योंकि बहुत सारे जो है अभद्र भाषा के जैसा जो है कमेंट करते हैं, जिससे सुन के बहुत ही ज़्यादा ये होते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को बता दूं कि ऐसा कोई ऐसा न्यूज़ नहीं निकल के आते हैं और ना ही मैं आप लोगों को कुछ भी बता पाता हूं दोस्तों कि Malaysia का work visa open हो चुके हैं। तो क्या बताऊं आप लोगों को, यहाँ पर जिस हम लोग जो कंपनी में रहते हैं, ये कंपनी में बहुत सारे वर्करों का वीज़ा भी अभी तक नहीं लगा है। आप लोगों को बता दूं कि मेडिकल हो चुके हैं, दो बार तीन बार मेडिकल करवाते हैं, लेकिन वीज़ा ना ही लगते हैं। यहाँ पर जो लोग यहाँ पर खुद प्रेजेंट है वो लोगों का वीज़ा अभी नहीं लग रहे हैं, बहुत सारे वर्करों का। तो देखिए, अगर किसी का अगर वीज़ा नहीं लगते हैं तो सभी वर्कर जो लोग का वीज़ा नहीं लगते हैं और सबको फिर घर भेज दिया जाता है। तो देखिए, अगर वीज़ा नहीं लगते हैं तो सबको यहाँ से घर भेज दिया जाता है और हम लोगों का भी वीज़ा नहीं लगे हैं अभी परमिट, बहुत सारे वर्करों का नहीं लगा है। और जिस जो लोगों का भी लगे थे, जो लोगों का भी वीज़ा में लगे थे, वो लोगों का भी जो है अभी मेडिकल अगस्त महीना में वीज़ा ख़त्म हो जाएगा और अभी तक मेडिकल नहीं करवाए हैं। तो आप लोग सोच सकते हैं कि दो महीना तीन महीना पहले ही मेडिकल करवा लेते हैं वीज़ा लगाने के लिए। तो आप लोगों को बता दूं कि अभी जो है ये लोगों का भी मेडिकल नहीं करवाए हैं तो ये लोग भी बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। तो शायद देखिए तीन साल का एग्रीमेंट रहते हैं और मुझे बहुत भाई लोग कमेंट करते हैं कि आपका कितना दिन हुआ है वहाँ पर जाने से। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरा दो साल कंप्लीट हो चुके हैं यहाँ पर Malaysia आए हुए मेरा, और काम करने से मेरा दो साल हो चुका है।
तो आप लोगों को बता दूं कि दो साल मेरा जो कंप्लीट होके फिर तीन बार तीन साल अगर यहाँ पर रहते हैं तो अभी तीन साल का जो मेडिकल होते हैं तो अगस्त महीना में हम लोगों का जो है मेडिकल ख़त्म हो जाते हैं, वीज़ा वीज़ा ख़त्म हो जाते हैं तो फिर दोबारा मेडिकल दो महीना पहले करवाना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, एक रूल्स रहते हैं Malaysia का, एक रूल्स है कि एक साल बाद एक साल आपको जो है मेडिकल करवाना पड़ेगा और उसके बाद जो है आपका वीज़ा लगता है, एक साल का ही वीज़ा लगता है। तो अभी जो है यहाँ पर जितने वर्कर हैं, हम लोग यहाँ पर बीस वर्कर हैं, यहाँ पर बीस इक्कीस वर्कर हैं, तो यहाँ पर जितने भी वर्कर हैं सभी का जो है अभी मेडिकल नहीं करवाया है और ना ही किसी का परमिट लगे हैं। और आप लोगों को बता दूं कि अभी जो है इमिग्रेशन वाले बहुत ही ज़्यादा जो है फिर छापेमारी कर रहे हैं और सभी लोगों को पकड़ रहे हैं कंपनी बाय कंपनी जाके। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है क्योंकि हम लोगों के लीगली हम लोग हैं, ऐसा नहीं अनलीगल जो लोग वर्कर रहते हैं वो लोगों को पकड़ते हैं, अनलीगल जो लोग रहते हैं। और अगर आप लीगली आपके पास पासपोर्ट है, डॉक्यूमेंट्स है, तो आपको कोई भी कुछ नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये इसका जिम्मेदारी कंपनी का है और कंपनी जिस हालत में जिस हालत में वर्कर को रखेगा वो हालत में आपको रहना पड़ेगा, क्योंकि वो कंपनी के ऊपर डिपेंड करते हैं, क्योंकि वो कंपनी ही आपको लेके आए हैं, जहाँ से भी जिस कंट्री से आपको लेके आए हैं वो कंपनी लेके आते हैं। तो ये कंपनी अगर आपको लेके आते हैं तो कंपनी का ही आप जो जिम्मेदारी रहते हैं वर्करों का जो भी रहता है, पासपोर्ट में वीज़ा नहीं लगना या तो मेडिकल नहीं करवाना, ये बॉस लोगों का होता है या कंपनी का जो बॉस रहते हैं उसी लोगों का, वही लोगों का काम रहते हैं। ये वर्करों को देख के यहाँ पर अगर कुछ भी होते हैं तो वो लोगों का जिम्मेदारी होता है कि वो लोग क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, और वर्कर को कुछ भी होता है तो ये वो कंपनी के ऊपर डिपेंड करते हैं, क्योंकि आप जिस देश से आते हैं वहाँ से सरकार आपको सही सलामत और जो अच्छी तरह वीज़ा लगवाने के बाद ही यहाँ पर जो है सरकार के पास आते हैं आप लोग, और कोई भी कंपनी में आपको काम देते हैं, जो कंपनी में आपका वीज़ा लगते हैं उस कंपनी में आप फिर काम करते हैं। तो ये कंपनी के जिम्मेदारी हो जाती हैं कि आप जिस कंपनी में काम करते हैं जितने दिन का आपका एग्रीमेंट रहते हैं उतने दिन तक आपका जो है कंपनी का जिम्मेदारी रहते हैं, और जिस कंपनी में आप रहते हैं वो कंपनी समझेगा कि आपको क्या करना है नहीं करना है। तो हम लोगों का अभी वीज़ा नहीं लग रहा है तो बहुत ही ज़्यादा परेशान है सभी वर्कर कि क्या करे नहीं करे, क्योंकि देखिए मेडिकल भी अभी नहीं करवा रहे हैं, दो महीना पहले मेडिकल करवाना चाहिए, लेकिन अभी जो है ज़्यादा दिन बाकी नहीं है। तो अभी सब कोई परेशान है। और अभी आप लोग अगर आना चाहते हैं india से या कहीं से भी, तो देखिए आप लोगों को बता दूं कि अभी कोई ऐसा न्यूज़ नहीं निकल के आ रहा है। बांग्लादेशी का वर्कर जो है, खास करके बांग्लादेशी का बात करूं तो बांग्लादेश का वर्कर जो है ज़्यादातर आ रहे हैं अभी, और अभी बांग्लादेश के वर्करों के लिए ही वीज़ा ओपन है। और यहाँ पर जो लोग भी सोच रहे थे कि ज़्यादा दिन तक रहेंगे और यहाँ पर काम करेंगे, तो देखिए शायद यहाँ पर कोई भी ज़्यादा दिन तक नहीं रह पाएगा, क्योंकि देखिए अगर वीज़ा नहीं लगते हैं तो कंपनी भी आपको नहीं रखेंगे और फिर कंपनी जो है घर भेज दिएगा और सभी वर्कर को जो है घर भेज दिया जाएगा।
तो जो लोग भी सोच रहे थे कि ज़्यादा दिन यहाँ पर रहेंगे और अभी हम लोग पुराना हो चुके हैं और कुछ दिन हम लोग का हुआ आने से, तो हम लोग अभी अगर पुराना होते हैं तो अच्छा खासा हम लोग का भी सैलरी हो आता था। हम लोग काम के बारे में ज़्यादा कुछ जान चुके थे, सब कुछ हो चुका था, लेकिन अभी वीज़ा का ज़्यादा दिक्कत है और मैं बहुत सारे ऐसे वीडियो में बता चुका हूँ कि हम लोगों का अभी वीज़ा नहीं लग रहा है। तो इसी कारण से जो है अभी सब कोई वर्कर को आप देखिए शायद कब तक जो है सबको घर भी भेज सकते हैं। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इंडिया जितने भी हम लोग यहाँ पर वर्कर हैं इस कंपनी का, शायद सबको ही घर भेज देगा। या तो अगर वीज़ा इस बार नहीं लगाते हैं तो तीन साल अगर एग्रीमेंट किया हुआ उतना दिन तक रखेंगे, उसके बाद किसी प्रक्रिया से या किसी जरिए से फिर जो है घर भेजने का कोशिश करेगा बॉस यहाँ का, जो कंपनी का बॉस रहते हैं। और अभी एक ही महीना बचा है मेडिकल, अगर इस महीने में अगर अगर करवाते हैं, अगर एक महीना बाकी है, एक महीने के अंदर अगर मेडिकल करवा के फिर वीज़ा लगवाते हैं तो सही बात है, और फिर रह सकते हैं जितना दिन मर्जी हो सकता है, फिर एक साल तक रह सकते हैं और फिर एक साल के बाद फिर दोबारा मेडिकल होगा, फिर चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ।
तो चलिए लगेगा फिर रहेंगे।
तो अगर अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मैं Malaysia में रहता हूँ और Malaysia के काम के बारे में हो और बहुत सारे ऐसे मैं ब्लॉगिंग वीडियो करता हूँ जो Malaysia में हूँ अभी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।